तो आज मैं आपको लोबिया की दाल बनाने का एकदम अलग तरीका बताऊंगा और इस तरीके से आप ये दाल बनाएंगे ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। हम हफ्ते में अलग अलग दाल खाना पसंद करते हैं, पर जो लोबिया की दाल है ना, उतना टेस्ट नहीं आता जब हम इसको बनाते हैं। पर ट्राई कीजिए इस रेसिपी को एक बार, फिर आप इसका टेस्ट देखिए। तो अगर आप सीखना चाहते हैं इतनी टेस्टी दाल घर पर कैसे बनाए ना, तो वीडियो को आपने बिना स्किप किए लास्ट से ज़रूर देखना है। यहाँ पर मैंने एक कप लोबिया की दाल ली है, इसे रोंगी भी बोलते हैं। और सबसे पहले हमने क्या करना है, दाल को ना अच्छी तरह से दो से तीन पानी से धो लेना है। धोना ज़रूरी होता है दालों को, क्योंकि इनके बाहर से डस्ट वगैरह, पॉलिश वगैरह चढ़ी होती है ना, उसको निकालना ज़रूरी होता है। तो अच्छी तरह से दो से तीन पानी से दाल को धो लीजिए। धोने के बाद आपने काम करना है, इस दाल को कम से कम दो घंटे तक भिगो लेना है और गर्म पानी में भिगोना है। भिगोने से दाल ना जल्दी फूलेगी, जल्दी फूलेगी तो इसको पकाने का जो प्रोसेस है ना वो कम हो जाता है, बहुत ही जल्दी पक भी जाती है फिर ये दाल। तो ये देखिए दाल को यहाँ पे मैंने गर्म पानी में भिगो दिया है। भिगोते टाइम आप इसको ना ऊपर से कवर कर दीजिए ताकि इसके अंदर स्टीम बनी रहे, भाप बना रहे। तो ये देखिए आप देख सकते हैं दो घंटे तक मैंने दाल को भिगो के रखा था और दाल हमारी अच्छी तरह से फूल चुकी है। फिर आपने इसके बाद दाल को बॉईल करना है यहाँ पे। तो चलिए मैं तो दाल को प्रेशर कुकर में बॉईल कर रहा हूँ, आप चाहें इसको पतीले में भी अलग से ओपन में बॉईल कर सकते हैं। इसमें आप नमक डाल दीजिए एक छोटा चम्मच भर के, और थोड़ा सा आपने इसमें ना हल्दी पाउडर ऐड करना है। हल्दी पाउडर से दाल के ऊपर ना कलर अच्छा आएगा। तो इसके ऊपर ढक्कन रख देते हैं और जब तक बॉयल नहीं आता है गैस की फ्लेम आपने हाई रखनी है। और ये देखिए दाल हमारी यहाँ पे उबलना शुरू हो चुकी है। तो जैसे दाल में बॉयल आता है ना, उस टाइम दाल के ऊपर ना झाग बनती है, तो उस झाग को आपने निकाल देना है। देखिए इस तरह से झाग को निकाल दीजिए। इसके बाद आपने ना दाल में थोड़ा सा ऑयल या घी डालना है, देसी घी। इससे क्या होता है, जब प्रेशर कुकर में बिसल आती है ना तो पानी बाहर नहीं आता है। एक तेज़ पत्ता डाल दीजिए, एक आपने बड़ी इलायची डालनी है, दो से तीन आप इसमें लौंग डाल दीजिए और इसके साथ में ऊपर से प्रेशर कुकर को कवर कर देना है। और गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है, सिर्फ दो बिसल लगवानी है, लगभग दस से बारह मिनट तक आपने दाल को पकने देना है। तब तक मसाला बना लेते हैं। आधा कप यहाँ पे मैंने दही लिया है, दही में आपने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करना है और एक छोटा चम्मच आपने देगी मिर्च पाउडर या कश्मीरी मिर्च पाउडर डालना है। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दीजिए और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर डालना है। इसके साथ में थोड़ी सी रोस्ट की कसूरी मेथी भी ऐड कर देते हैं और आधा छोटा चम्मच आपने इसमें ड्राई जिंजर पाउडर ऐड करना है। एक छोटा चम्मच आप इसमें सौंफ का पाउडर ऐड कर दीजिए। तो ड्राई जिंजर पाउडर और सौंफ का पाउडर आपने इसमें थोड़ा थोड़ा ज़रूर डालना है, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा आपकी दाल में। अच्छी तरह से दही के साथ मसालों को मिक्स कर लेते हैं। दही के साथ मसालों को मिक्स करने से मसाले जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे। जब इनको पकाएंगे टाइम कम लगेगा इनको पकाने में। तो इस तरह से आपने एक मसाला बना के तैयार करना है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई ली है और उसमें एक बड़ा चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। अगर आप घी नहीं खाते हैं तो सरसों के तेल का यूज़ कर सकते हैं दाल को बनाने के लिए। तो घी को अच्छी तरह से मेल्ट होने देते हैं। थोड़े से खड़े मसाले ऐड करेंगे, एक बड़ी इलायची, एक तेज़पत्ता, दो आप इसमें लौंग डाल दीजिए और दो से तीन छोटे छोटे टुकड़े आपने इसमें दालचीनी के ऐड करने हैं और दो से तीन छोटी इलायची डाल दीजिए। खड़े मसालों का अच्छा फ्लेवर आना चाहिए दाल के अंदर। और साथ में ही आपने इसमें एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड कर देना है। देखिए जीरे को आराम से आप तिड़कने दीजिए और इसके साथ में आपने इसमें प्याज ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा प्याज लिया था जिसको बारीक काट के ऐड किए। यहाँ पे गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में प्याज को आपने अच्छी तरह से पका लेना है जब तक प्याज का कलर जो है लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये देखिए प्याज का जो मॉइस्चर यहाँ पे ख़त्म हो चुका है। इसके बाद आप इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन ऐड कीजिए। लहसुन आपने बाद में डालना है इस दाल में, और साथ में थोड़ी सी बारीक कटी हरी मिर्ची भी ऐड कर देते हैं। और फिर से गैस की फ्लेम आपने हाई ही रखनी है और कंटिन्यू पलटा भी चलाते रहना है यहाँ पे, ताकि सारे प्याज में एक जैसा कलर आए। तो ये देखिए प्याज का कलर देखिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है ना। इसके बाद आपने इसमें थोड़ी सी किशमिश ऐड करनी है और थोड़े से काजू डाल सकते हैं इसके अंदर। काजू टुकड़ा का यूज़ किए, आप साबुत काजू भी डाल सकते हैं। काजू और किशमिश को भी आपने प्याज के साथ थोड़ा सा पका लेना है। अगर आपके पास काजू ना हो तो काजू को आप स्किप भी कर सकते हैं। किशमिश आपने ज़रूर डालनी है इस दाल के अंदर। फिर दही ऐड कर देंगे जिसके साथ हमने मसाले घोल के रखे हैं यहाँ पे। और क्या देखिए अभी आपने पानी डालना है इसमें। पानी डालेंगे तो क्या होगा, जो दही है ना वो फट जाता है, कर्डल हो जाता है। तो ये देखिए आपने गैस की फ्लेम इसका मीडियम टू हाई कर देनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम में दही को पकाना शुरू कर देना है। तो ये देखिए दही कर्डल नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ? क्योंकि दही मसालों के साथ ठीक हो चुकी थी। अब दही को भी आपने मसालों के साथ अच्छी तरह से पकाना है जब तक मसाला अच्छे से ऑयल ना छोड़ दे इस तरह से। तो ये हमारा मसाला बन के तैयार हो चुका है दाल का। तो इस तरह से आपने lobia dal का मसाला बना के तैयार करना है। और ये देखिए दाल चेक कर लेते हैं, दाल हमारी पकी है नहीं पकी है। ये देखिए दाल भी हमारी अच्छे से पक चुकी है और दाल हमारी खड़ी खड़ी भी है। तो इस दाल को ज़्यादा गलाना नहीं होता है। आप इस दाल को ज़्यादा गला देते हैं ना तो दाल का जो टेस्ट है वो अच्छा नहीं आता है। तो इसी तरह से आपने दाल को भिगो के बॉयल करना है, फिर दाल का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब दाल को हम मसाले के अंदर ऐड कर देते हैं और इसके बाद गैस की फ्लेम चालू कर देते हैं। गैस की फ्लेम आपने मीडियम टू हाई रखनी है। तीन से चार मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम में दाल को फिर से पका लेना है ताकि मसाला और दाल जो है वो अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाए। और अगर आप दाल को थोड़ा पतला करना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। वैसे ज़्यादा पतला नहीं करना आपने इस दाल को, थोड़ा ठीक ही रखना है यहाँ पे। और लास्ट में आप इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दीजिए। हरे धनिया को भी दाल के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारी लोबिया की दाल बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको राइस के साथ खाएंगे ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। खाने को रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.